विए विदियो करने जा रहे हैं इसमें एक विदियो बनाई है रिहान अलावाला ने जसमें नेगटिव या पॉजिटिव लोगों के बारे में उन्होंने कुछ बात की है भी उन्हीं से जानेंगे थोड़े दिर पहले मेरी उनसे बात हो रही थी लेकिन वो विडियो जो है वो इंटरसेट हो गई बीच में उसमें कोई टेक्निकल गलेच आ गया जिसकी वज़ा से हमें विडियो डिसकंटिन्यू करने पड़ी अब χाテुरा रिम्हर, रमेश, घृब दे़ुक्र लेसे जेशना आबी हम बनादार कर रहे हैं रहान एक न्स आप किस तरह ओप की जा सकती है हमारा एक शो है How Can I Help You जिस पे हम वीडियो करते रहते हैं आप से पूछते रहते हैं In the meantime मैं रिहान का वेट कर रहा हूँ तो साथ ही आप लोगों से पूछ भी रहा हूँ कि आपकी किस तरह help कर सकता हूँ आप How Can I Help You पेज को विजिट कर सकते हैं उस पे देख सकते हैं different expertise हैं लोगों की जो अपनी अपनी expertise के मताबक बताते रहते हैं किस चीज में वो आपकी help कर सकते हैं Nabil Inam, I hope you are doing good What's going on? Well, I'm doing this live video ताके रिहान अलवाला के साथ एक joint session कर सकों, एक joint video कर सकों और in the meantime मैं लोगों से पूछ रहा हूँ कि उनकी help कैसे की जा सकती हैं तो आप भी मुझे बता सकते हैं और भी लोग जो join कर रहे हैं वो भी बता सकते हैं उनको क्या help चाहिए? It's primarily non-financial help ये financial help नहीं है non-financial help है और इसी के लिए हम लोगों से पूछते हैं कि उनकी किस तरह help की जा सकती है रेहान अगर आपने हमें जोइन किया है तो एक कमेंट कर दें ताके मैं देख लूँ और आपको invite कर सको I really hope कि रेहान के साथ वीडियो कनेक्ट हो सके और हम से अच्छी अच्छी बातें कर सकें इस page के उपर So how can I help you page के उपर different लोग अपनी expertise के मताबक लोगों को guide करते हैं, council करते हैं उनको मश्वरे देते हैं कुछ लोग United States move होने के हवाले से कुछ लोग किसी और हवाले से तो आप उस page को join कर सकते हैं और खा सकते हैं हमें बता सकते हैं कि आपकी किस तरहां से help की जाए फिर जो भी expert उससे related होगा वापकी हगा and Rehan has joined us Rehan, welcome वालेकम स्लाम, स्लाम अलेकम अवाज आरिया वालेकम स्लाम, बिलकुल आरिया अब कादियादीनी तो नहीं है, मैं आपको सलाम कर सकता हूँ यह मज़े सोचना पड़ेगा I think for now you can talk to me अजियून स्लाम अलेकम कर सकता हूँ वालेकम स्लाम, बिलकुल मैं खत्म नबुवत पर यकीन रखता हूँ और मैं एक मुसल्मान हूँ साही है आज मैं यह सोच रहता कि कल मैं जहाज से वीडियो बिना रहता तो किसी ने कहा कि जहाज कब चलेगा तो जहाज तो चल रहा था और जहाज चल भी रहा था और जहाज ओड़ भी रहा था और किसी को मैसूस नहीं हो रहा था कि जहाज ओड़ रहा है तो फिर मैं ने हमारी हम रियलाइजेशन पर आते हैं कुछ इंसिदेंस होते हैं तुरे माइंडर्स मिलते हैं के दुनिया भी तो एक जहाज है, इसको बहुत सारे लोग कहते हैं कि परी स्पेस्शिप अर्थ का लब्स यूस करते हैं, और दुनिया कॉंस्टंटली सेंक्ड़ो मील पर घंटे के साब से मुव कर रही है, अर अराउंड सन, जो हमारी तुनियूर्स है, यू कोंस्टंटली से गालक्सी में भी तो इसको बहुत स्पेस्शिप नहीं हैं, और अगर हम स्पेस्शिप को थोड़ा चोटा करते हैं तो एक जहाज का सफर या बस का सफर कर रहे हैं, तो चाले से दोसो लोग ते हैं, तो अगर हम वहाँ पर उ जाएगा और कोई नहीं पचाएगा, जो एक भी गॉली सलाद है तो कोई नहीं पचाएगा, तो इस वक्त दुनिया जब हमें यह सब चीज़े पता हैं कि भी दुनिया गॉल है, दुनिया कनेक्टिट, एक जारे हम एक स्पेस्शिप पहें, तो हम बसक्तिकली पैसेंजर्स हैं, और बसक्तिक उडिए, और और लुगा है, तो हम फोंस बाद आगा हैं में दुनिया प्रुनिया जारे हम चुनिया अच दुनिया नहीं के साथ हैं, और जिस तरह हैं अगर आप अपर आप अमेरिक सम्हर करें तो आपके सामने फोन लगा होते हैं कि आपकिसी बीसीग को कॉल कर लें करें तो उनसे बात भी करने हैं अब हम इस ने वाइ-फाई भी जाहाद में तागा दिया और बाकी जिती चोटी अमेरिकन एलाइन्स हैं उन्हें भी वाइ-फाई उन्हें फ्री कर दिया हुँँँँभी जाहाद में आखे बुछान में आखें पर किया हम इस तरहसर दोग एक्साजर उन्हें एक्सटर नंबर एक्साजर नंबर य हैं वे इतना जादा अजादवर्ट और तीन जादान आग्रोच एट्रेड और मैं नॉर्थ कुरिया बंपार दोओ आजि पेड्म हते की प्वारगों का जब आरवाग। तो यह झाप मारेंगे तो फिसका जाएगा कि बटव पस्पेसच्छि बंडाप का जाएगा तो तो we will all be in deep shit, basically. जाहजगरे जाएगा निचे कहीं भी जाहा भी निचे है, wherever the, you know, दुनिया मैं जाहा जाहा है. I was just thinking that, how do we help people realize, should I make an animation video, should I, um, what should I do? So, let's go, let's try this video, we'll try this video, although my washer and solar background are also coming to it. I don't know, I don't know. Very good. So, share, you guys, you can take this video and simulate it and use a spaceship Mother Earth video to make a video and let's see how much it comes out. Let's find out that we're on one space, one ship's path, we're on a journey. And when we travel, when we travel, the Lord said that our life is like we're in the sea, we're in the sea, we're in the sea, we're in the sea, we're in the sea. So, this is the world of life. So, behind such a life, so much of the head, so much of the anger, so much of the frustration, so much of the frustration, so much of the anger, oh my God. So, if all the passengers do in the sea, then those little spouses and the pets are them again. The food is still coming afterwards, that's why we're in the sea. This roasters are making a masie, what do you have to do? The people in Pakistan who are standing there and inspire them to create a roasters and you've given them a masie title to make a masie title, you've just made it. Mashi is telling them, their parents are kindergarten in Punjabi. They're calling masie father, mom's mother. I'm traveling to America with many people, a little kid for the elderly. यहां पे तो सारी जहें हैं तुछादा भी नानी हैं बाभुषका इस पर वी होती हैं यह तुछावलिंग लोकल ना तो इसलिए अब इंटरनेश्टल फ्राइट पर जाएं आपको मिलेंगी वहां पर और चोटी शोटी युनाइटेड एरलाइन और हम कॉंटिनेंटर और अमेरिकन मैं शोर कि वहां पर बाभुषकाजी होगी तुछ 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 अमरीका में बिचारे को नौकरी से नही निकाल सकते हैं हम आप अभी बापसी पे जब आप जाएंगे पाकिसान तो आप कतर से ट्रेवल करें वहां पे आपको खाला नहीं मिलेंगी मासी नहीं मिलेंगी आप कतर में इंडियन्स और निपालीज बरी गया है एमरीज आप एड्माइर किसकेंदे येस आप एग्राइज को में एक जमा कर दी होने हैं तुछ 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 आप अच्छ ये बात आप बहुत गहरी कर रहे हैं और मुझे पता भी है क्या बैग्राउंड है जिस में इस अब चल रहा है मैं खुद बहुत अजीब सा फील कर रहा हूं ती मैं फॉलो कर रहा हूं देख रहा हूं लोगों का घुसा इतना जादा और इतनी एक्रेशन है एक एक्स्ट्रीम पर और बहुती चोटी सी बात है जसके ओपरे सारी कहानी शुरू हुई है जिस अंगल से उसको देख रहे हुँ उसको देख रहे हुई है उसके जब हमारा इमान है कि हम अपने नभी के पीछ अपनी जान भी दे सकते हैं पिर एक अधीस है कि भी जब तक मैं आपको अपने माबाप से भी जादा हभूब ना हूँ तो अपनी जननत को बचाने के लिए ये सारा सोच रहे हैं कि भी अगर हमने यहां गरबड कर दी खुस्ता नहीं कि तो जननत हमारी में साउट हो जाएगी वो जो हमें हूरे चाहिए हैं वो प्राब्लम हो जाएगी तो कल बड़े मज़े की बात हुई कि मैंने किसी को कहा कि मरने को कोई तयार नहीं होते मुसल्मान कुछ कुछ इस तरह का मैंने बोला तो मेरी दोस्त ने कहा कि मरने को मुसल्मान तयार नहीं होते हो तो उनकी बहत्तर हुरे मौजूद हैं त जो एक चीज़ मुझे समझ में आई है, हो सकता है, सही हो सकता है, खलत हु, मुझे यह लगता है कि जो feedback हमारे कानों में गुंचता रहता है, और a period of fears, जो हम आसपास से अपने सुनते हैं और वो ही सुन-सुन के बड़े होते हैं, उसकी basis पे एक mindset बन जाता है, एक personality डिवलप हो जाती है, जिसमें aggression बहुत जादा पढ़ गई है, और शायद दीन जो है, वो यही रह गया है कि कह नहीं पे भी अगर कोई उपर नीचे बात हो तो अस वक्त जितना जादा aggressive हो सकते हैं, वो हो जाएं, शायद उससे दीन बज़ जाएगा हमारा यहां मसल्मान रहा जाएंगे, मगर ऐसे बहुत सारी चीज़ें हैं, जो एतिदाल पसंदी की तरफ भी आपको रागब करती है जो आपको उच्छे खलाक की तरफ भी रागब करती हैं, बहुत सारे ऐसे scholars हैं, religious scholars हैं, हर sect के अंदर भी different scholars हैं, जो के कहेंगे कि आप अच्छे खलाक का मँसाहरा करें, लोगों से नर्मी से बात करें आपको ऐसी बहुत सारी जो है वो अहादीस भी रेफर कर देंगे आयात का भी रेफरेंस देंगे मगर मैं यह समझता हूँ कि इस जिस टॉपिक पर बात शुरू हुई उस टॉपिक पर बात शुरू होने में कोई इशू नहीं है लेकिन मुझे लगता है जहां लोगों का माइंडसेट एक बनावाए इतने यर्स से एक वो fixated है उस पर majority of people जो जो react कर रहे है तो थोड़ा आहिस्ता आहिस्ता अगर trial and error इसी तरह चलता रहे अगर experiment होता रहे avenues कुलते रहें अब जैसे जिस जिसने aggression दिखाई है वो aggression एक तो पूरा went out करने के बाद थोड़ा सा calm down होगा पिर उसने भी कुछ ना कुछ सोचा होगा अगर next time कहीं पे discussion हो उस discussion से पहले वो किसी scholar से consult कर ले और scholar जो है वो से बता दें कि सिर्फ aggression ही जो है वो एक solution नहीं है आप logical reasoning करिए आप बात कीजे खुश खलाकी से समझने की कोशिश करें सामने वाला क्या कह रहा है तो हो सकता है next time जब ये topic आए या आपकी जगा अभी आपने एक बनियाद रखी है कि आप लोगों को different variety of topics के उपर मौका दे रहे हैं बात करने का मुक्तलिफ countries में जो लोग है उनको ले के आ रहे हैं सामने तो अभी ऐसे लोग कम हैं हमारे पास जो ऐसे opportunity create कर रहे हैं और जो शुरू में आता है ना सफर वही करता है आप देखें ट्रैंस म्यूजिक देख लें जब स्टार्ट हुई जब पॉप म्यूजिक स्टार्ट हुई किसी भी चीज को आप देख लें जब concept स्टार्ट होता है तो वो स्टार्ट करने वाला थोड़ा सफर करता है लेकिन next generation में जो लोग आते हैं इस चीज को बार-बार करते रहते हैं continuity के साथ तो फिर लोगों पर उसका असर बैठना शुरू होता है और वो जंग जो है उतरना शुरू हो जाता है जहनों से सब्सक्राइब करते हैं क्या चीज़? आप भी तो evolution की बात करते हैं ना, revolution की जगा नबील इनाम, आप थर की community को western community में क्यों introduce करना चाहते हैं? पहले पाकिस्टान में तो introduce कर लें मेरा मशवरा है कि आप थर की जो लोग वहां रहते हैं, उनकी interviews हमें दिखाएं आप जाके थर के जो दुकानदार हैं उनसे मिलवाएं, आप थर के जो लोग हट्स में रहते हैं, हमें उनसे मिलवाएं एक बच्चा अगर dedicate करते हैं अपनी आपको, कि थर के थर को expose कर दे तो मैं अपना platform खोल दूँगा उनके लिए, आप बनाना शुरू करें, वीडियो बनाना शुरू करें, उनकी कहानिया सुनाएं, उनके वीडियो लगाएं जो अंटी जो जा रही है, पानी भरने जा रही है, या उसको परिशानी है उसकी कहानी हमें सुनाएं या कोई ओल अंटी है, उसकी कहानी सुनाएं, कोई ओल बाबा है, उसकी कहानी सुनाएं तो ये कहानियां लोग देखते हैं, और लोग आप ही आप बनाना शुरू करेंगे, जब आपकी सौ कहानिया हो जाएंगी तो people will come forward, like people like me will come forward and say, कि जी, आप इसको production quality में बनाते हैं, चले आते हैं पिर अब आप देखें, Facebook has announced finally channel, तो Facebook के उपर आप बकाईदा production content प्रोड़ूस कर सेकेंगे, future में तो future तो बहुत bright है, तो आप अपने अपने, आपको जा है, मसल बिल्ड करें, अपने ability में, तो तो चाहे वो थर हो, चाहे वो चमन हो, चाहे मनली बादुईन हो, चाहे वो कोई भी नुकड हो, चाहे वो करंगी हो, चाहे वो औरंगी टाउन हो, basically जो लोग तूर रहते हैं तो अगर औरंगी टाउन के नाई की दुकान पर आप जाएं और नाई से कहानिया पूछना शुरू करते हैं तो नाई और रिक्षेवालों के पास बेतरीन कहानिया होती हैं उनको बहुत जादा कहानिया सुनने को जैसे अमरीका में बार्टेंडर्स की पास कहानिया होती हैं पाकिसान में हमारे पास बार्टेंडर्स नहीं होते हैं तो रिक्षेवाले होते हैं नाई होते हैं तो आगर अगर अपना मुबाइल पकड़के ले जाएं और रोज नाई की कहानि लगाना शुरू कर दें तो नाई भी खुश जाएगा तो यार बेरे से कुछ सुनने वाल और पर अगर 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 लोग ट्विआ करएं लगोर होते हैं यह लोग अगर जाहतना हैं मैं थोड़ी दिन पार देख राताी, मैंने थोड़े दिन पहरी देख दोस्ता है। कासिम ने कंपेंच चलाई थी इसी तरहा दुह साल तीन साल बढ़ी , मैंने कंपेंच Subscribe दो साल दया थी जी यह यह दोस्त इंशाली हो जाती है। तो और जब फिजिकल अप्रोचिनिटी सामने आती है तो बढ़िट हो जाती है पहले ही होता था कि अभी भी वेस्ट में यह होता है कि आज मैं एक जेम्स बोड़ी से बात कर रह था अपने दोस्त बाबजी से तो वो कहरा था कि यह रच इन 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 वेस्ट अमस्ली पीपल वांट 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 वेस्बॉक तो बहुत जादा नाराज थे बिलके नाराज नहीं थे सार्कास्टिक थे कि पूरा जैसे आद में कॉन्फरेंस में गया तो सब लोग मुझे मैं घुस्ते ही सामने सबसे पहले मार्क मिला जिसकी वो कॉन्फरेंस थी तो वो चलते भी लग रह रहा है सबसे जादा मैं अंग्रेजी नहीं बहुत नहीं सुनना लिए सबसे जादा फेस्बॉक पे तुम्हारे दोस्ते हैं मैं जिसको जानता हूं मैं अगर आपको पाकिस्तान में फ्रेंड चाहिए इसको फॉरेंट कर रहा फट अभी आपके बंज जाएंगी जैसे हमारी नहीं ताने मारते बावे तो क्योंके वो मेरे साथ 4-5 साथ से कनेक्टेड था तो पाकिस्तानी हमला करते रहता है तो आज इसने फाइनली अपना फॉलवा लिया मुझ से तो अब उसको फॉलवर मिल जाएंगे मेरी फोटों लगा ना मुझे फिर 500 लोग आ जाएंगे मेरे फॉल यह थाओ था जो थाओ लोगल जाएंगे ना मुझ सहर बावड़ तो पॉलाजा जब दूसरे के अजब करता है एक दूसरे से मिल लेंगे जान लेंगे तूसरे को तो खॉफ दूर हो जाएंगे फिर सेड़ रबे हो जाएंगे मुझे जो सबसे च्ष्पिरिंस हो आए इस वो यह वा कि मुझे पिछले तीन दिन में, I have like 5-10 people, जो ex-Ehmadhi थे, वो भी आगे, 5-10 people, जो Ahamadhi थे, वो भी आगे, 5-10 वो भी आगे, 5-10 वो भी आगे, जो जो चेर्में भी आगे, जो पूरे को अगेंस्ट हैं, हमधियों के, वो भी आगे, तो all of them just came out, and you know, I became the, my job is basically being in the lighthouse, सारे लोग मुझे जो है, मेरे प्लाटफॉर्म पर आगे, दूसरे को गाली दे सकते हैं, right? That's the whole idea, कि आप आएं और मेरे प्लाटफॉर्म पर इंडियन को गाली दे हैं, जेहूदी को गाली दे, सब को गाली दे, जब गाली का टंकी खाली हो जाएगी, तो अगरी बात सुरो, तो लोग बात नहीं करते हैं, आपस में, और किसी को सही होने को नहीं कह रहा है, मैं आपको इतनी कुरियासिटी, मैंने कोई कुरियासिटी, मैंने कोई कुरियासिटी नहीं, आपको इतनी कुरियासिटी, मैंने कोई कुरियासिटी, मैंने कोई कुरियासिटी, मैंने कोई कुरियासिटी, मैंने कुरियासिटी, मैंने कोई कुरियासिटी, मैंने कुरियासिटी, आप अपितीब के से खुड़ दूछरीए, से लिड़ regular. अब लोग को एक लिगे सकते हैं अबलों कोफॉटथामि एक प्लाट-फॉर्म के लोगों को सबदा सकते हैं कि वस्ते गोगों कोफॉर Baptist ऑन्लेएं कहना sect that's probably laugh. करशिए supply- ou encara HD yeah I know और एमजी साब जो है वो उनको फ्रेंड लें 150 कोमेंट ओमाइगाद फिर लोग कहते हैं आप इसी पोस्टे के लगाते हैं लोग सुनना ही यह चाहते हैं तो महें क्या करूं लोग कहते हैं मेडिया काप्षबरे लगाते हैं आप खाबाब खबरे सुनना बंद कर दें कर दो परिमेडिया लगानागде करते हैं रहां त्रिए टेंक वो मुष्टी जो उसका जो टान था वो मैं बी सोछा थे लाखे लेकर मैं जा बाइं इत की च छारोच्षाई आप इनको एहमधी नई कएं एहमधी नहीं किया ये कादीनिय है चलें भई कादीácी ये प्लिए के शुरू करदें मुझे को फरक नी बचेटेंगगा ऩवे गुलाब का फूल कहना शुरू करतें उनको गुलाब को पूल कैयाम जी justify उनको गुलाब को पूल से नबोसालि नहीं है अच्था इह बात सही है लोगों को इसी मसालेली चीजें बड़ी इजी लगती है लेकिन एक चीजों मैं देख रहा हो मैं यह देख रहा हूँ लोगों के इंदर aggression और गुस्सा बहुत साथ है उनके पास शायद जितने venues हैं उनको गुस्से को unleash करने के वो कम पढ़ रहा है उनको तो positive चीज़ें कहने के लिए शायद कुछ कम है अब वो जब मुफ्ती साब आए तो उनके पास आके अच्छी बात ने कर सकते हैं अब ही भी वैसे आप देखें ऑन दे कॉंटरी हमारी जो वीडियो ट्रांस्विशन हमारी चल रही है अच्छे कमेंट्स भी मिल रहे हैं लोग लाइक भी कर रहे हैं मगर जब कुई ऐसी तोई टची सी चीज आजाती है जिस तरह से हमारी अब ब्रिंगिंग हुई है जस तरह हम रेज हुए हैं उस इंवार्मेंट में वो हमारा फर्ज अवलीन बन जाता है वहां पर के दो चार गालियां तो कमस कम दें ही दें वहां पर अपना गुसा निकालने थोड़ा बेतर फील करें जादा मुसल्मान फील करें इस वज़ा से वह हो रहा है और कुछ भी नहीं है जिसका भी एक्सपोजर जाद है सिवाए तीन बच्चों पांच सो लोग ने पांच सो तोस बनाए हैं उनमें से तीन बच्चे असे निकले जो के मेरे पिस्तॉल ले के खड़े हो गए मेरे उपरी उसके अलावा सब जो थे दे वें ओपन-माइंडेड और जो पिस्तॉल लेगी भी आए थे उनको भी बहुत पाइदा हुआ लेकिन वो क्यूंकि फिसिकल महौल में बहुत जादा अभी तक उनके चारु तरफ वही लोग हैं ज कम्यूनिकेशन दे रहा हूं कि आप जैसे रहमत हमत करके लोग जिसका इंटर्व्यू कर लेते हैं उसको तीन दफा आप किसी कभी तीन दफा फेस्बुक लाइब पे ले हैं चौती दफा उसका डर खता हो जाता है पच्छे का उसने इंटर्व्यू लिया कि मैं 32 साल का हू मैं किसी को फेस्ट नी कर सकता हूं मुझे शराम आती है और मैं अपने आपको घटिया समझता हूं यह कुछ इसकिसम के डिटागटरी था था अग्यू लोग अजी बजी तर कहते हैं तो मैं किसी से मिलता नहीं हूं पहला दिन था जिसने पोटो भी लगा ली वी लगा दी यह कुछ उपागे झाल लेड़ा दी व्यूट वेर्ट थीडैटर वी था जचाने को अंपने पीपली वेर्म। लेटर उसे अपनगे और था था ज़िए लोगा ब अश्चाने को ब्सक्राव्स किसे अजी था लुट अबसु किसम आपको इस्टॉर्वेश्य को कुछ इस कुछ groups join करे थे जो रिहान अलावाला के mutual friend groups है some 500 friends group है कोई 300 friend का mutual group है उसमें मुझे कुछ videos देखने को मिली थी जिसमें आपने बताया कि आप laptops क्यों दे रहे हैं और you went on with कि communication gap लोगों का bridge करना है जो लोग पाकिस्तान से बाहर चले जाते हैं उनके पास exposure होता है लेकिन जो पाकिस्तान में लोग रह जाते हैं जो नहीं जा पाते बाहर उनको exposure नहीं होता तो इस communication के थूँ इस interview के initiative के थूँ वो communication gap bridge हो रहा है और पाकिस्तानी लोगों का जो एक जहिन है वो खुल रहा है मैं यह कहना चाहता हूँ कि वो जो इस तरह की videos है जो introductory videos हैं वो आपके page पे अगर बार-बार upload हो और लोग देखें उन videos को कि basic पीछे theme क्या है करना क्या चाह रहे हैं और लोगों के ही benefit के लिए है यह चीज़ तो वो शायद उससे रेजनेट कर सके हैं उससे थोड़ा उनको समझ में आये के क्यों यह डायलोग क्रियेट किया जा रहा है और उनको एक्सपोशर देना चाहते हैं रिशाद शाभाई आप एक वीडियो मैंने कल शेयर भी की थी और एक कोई हजरत थे जो बता रहे थे कि एक प्राड़क क्यों कोई अगर कॉपी कर ले तो उसकी कॉपी राइट हो जाती है यह आप बिल्कुत सही कह रहें लेकिन दीन और रिलिजन तो प्राड़क नहीं है कौन सी कंपनी है यह कंपनी तो नहीं है यह तो एक वे अफ थिंकिंग है और बुद्ध जो आए थे वो बुद्धिजम लेकर नहीं आए थे जीजिस जो आए थे यानि हजद इसा जो है अब मैं कहीं और ना कर जाओंग उसे इच्छा मैं खाऊश रहूंग क्योंकि यह बहुत टची सबजेक्टर लोगों के लिए बट बॉटम लाइन ये है कि हजदूर जो जीजिस आए थे जीजिस ने क्रिस्टियनिटी नहीं बनाई थी जीजिस के फॉलवर ने क्रिस्टियनिटी बनाई थी जीजिस इचके पीटर ने ये बाइबल लिखी थी अब ये बाते हमें नहीं मालूम है और हम जो है वो बहुत बहराद आपको लोग जायार नहीं है ये बाते सुनने के लिए या समझने के लिए क्योंकि हम उसको समझने के हम शिर्क कर रहे हैं या हम कोई गरबड करने जा रहे हैं जहां तक आप इदूसरे सामने हिंदू की बात करी देखिए हिंदू मुसल्मान इस सब किसने बनाएं की खुदा ने बनाए हैं अगर तो फिर बात करने में कोई हरज नहीं होना चाहिए जहां तक बात रहे हैं आंट्रपर्णुर्शिप की तो ये अपॉर्चुनिटी को करने को उंट्रपर्णुर्शिप कहते हैं अपॉर्चुनिटी कहा होती है अपॉर्चुनिटी वहां होती है जहां पर कोई कस्टम जहां पर कोई काम नहीं कर रहा हुता तो इत्तफार के है कि हमें अपॉर्चुनिटी मिल गई या तैसी सला गया था तो वो लोगों से communicate करें तो it will help you a lot एक चीज़ मैं भी इरशाद इरशा को कहना चाहता हूँ भाई अगर आप ये समझते हैं कि अगर religion को आप समझते हैं कि प्रॉड़क्ट ही है और आप समझते हैं कि उसकी copy ही हुई है और आप ये भी समझते हैं इस पर आपको गुस्सा आना ही चाहिए तो यहां तक भी मुझे तो कोई problem नहीं है असे आपकी गुस्सा आने से लेकिन उस गुस्से का जो आप इजहार एक extreme पर जाके करें अगर कहीं पर उससे थोड़ा समय खिलाफ करता हूँ कि उसका इजहार बहुत से तरीकें गुस्से का इजहार करने के आपको रेफरेंस ले आएं आपको इसके उपर बात कर लें उससे डायलॉग कर लें बात तो कर सकते हैं कम असका बात करने में क्या मसला है सिर्ब बात करने के लिए कहा जा रहा है और तो कुछ भी नहीं और आगर आपको बात भी नहीं करनी तो भी I would say कई जगा ऐसा आपको अपने रिलिजिन की बुक्स में भी मिलेगा कि आप खामुशी एक्तियार कर सकते हैं को ऐसा हरच नहीं है कि आप वहां चीखना चलाना शुरू हो या ये तो मुझे बहुत अच्छी तरह से पता है मेरी limited knowledge के बावजूद भी के बेहुदा और लगव बातें करने से तो खास तौर पर मना किया गया है और एक आलंग गलोश तो जाहर एक कोई अच्छा तरीका ही नहीं और कोई बात थे आपने कार्ला को नहीं पकड़ा हुई तक हाओ के लिए कार्ला अलड़ी हल्प कर रही है लोगों की English प्रोग्राम के थू मैं बहुत जल्दी पास बाफार एक टाम मुझे फोन कर्ती रहती है इसको ड्यूटी लगाएं कहीं पर नहीं तो मुझे तंग करती रहती है I will, I will. और एक वो जो आफथाब हैं कार्डवाला साहब उनको भी मैं बहुत कोशिश कर रहा हुँ भाई मैं मैं कराथ ही चला दाँगा मुझे लग रहा है बहुत जल्दी उन से बात करने के लिए He is, he is वो एक कहावत है कुते की दूम वाली ना वो उसके लिए प्टाई गई थी जयाज आप मुझे लग रहा है आपको माइम दॉड़ तंग कर रहा है त्र दी चाहिब मैं उसके साथ इतना टाइम गजा रहा है एक घंटा उसके साथ लगा रहा है सर मैं भी कर रहा है, पर गायb होगा पता नहीं चाहते हैं कि फाइटे की पांच साल होगा उसको मुझे अंख्रादा वज्यूकर प्लसकम का यह जहा हें होगह ब्ल्के जांज़ा ही हो गए हो रखे हैंगल प अजैanan भेनём अपके लगह लुगए होग الح्णिन का बंदा हूँ और मैं अपने मिशन अदूरे तो छोड़ता ही नहीं मैं उसे ले क्या हूंगा तो मैं नया आइफोन जा उसको मैं छुटी पे भेजा कि चल भाई तू अब टाब चला जा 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 वहां जा कि पता है नहीं अजी बजीब से बाते करने लगा आवापस आया के तो आइफोन खतम हो गया ओके थैंक्यू यह वापस करते हैं तो ड़कर आपके वापस करते हैं और आपको शावाद समझ नहीं रहा है क्या कह रहे हैं कि दैन राजू बाते करना बिलकुँ अचान है यह तो मैं भी बाते करता हूं पर रियालिटी ऐसा नहीं होता है और यह बाते थैंक्या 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 वेस्बुक तरियुए क्यूब कि मैंने इसको भी क्राई करुए कोई पूप्शन हाथ पूप्शन हाथ उसके पाइट अगड़्ड एक पाँड़्यू ok hey Karla, how's it going? Asif wants to work with you can you please come in and talk with her let's take the card, take the card translation please Azshu when you come in I keep your card, take the card okay all right so Carla I'm going to invite you to see if we can go live with you as a guest and we can talk about how can I help you up here must remain on Ketor Tlayer today maybe in good process input data let's see hello Carla oh I look a mess I'm sorry it's all right if if you think you look like a mess look at me yeah but my hair is a real mess right now so you invite me in well to start with to start with there is positivity in everything you look at your hairs and you look at my hairs you have a lot more hairs than I do so that should be a positive thing right but you're a man so you're not expected to have as much hair as I do so somebody told me that you can never win with a woman and that turns out to be true now true how are you doing how are you doing now I am I'm good good a little tired but good but I'm not my stomach's upset so oh I see I'm like so I think you you ate too much with Rehan when he was in in town that's why no I didn't eat that much with him okay I had fun with him but I didn't eat much with him okay okay I trust you I trust you okay so for you Asif so um Rehan has how can I help you yeah Rehan has come up with this initiative how can I help you and what we do over there is we go live just like I'm live right now and uh sometimes we pick on the guests just like I did on you I invited you and uh then we stop talking to uh the people and try and see how we can help them and since you're already doing the webinar for English language classes you can talk about that different hosts they talk about their area of expertise so you can probably talk about that but I know for sure that English language webinars are not all what you have to offer you must be having some other areas where you can guide and counsel people so you can you can just you know collaborate with me and then we go from there you start doing your own shows I am already doing a show that lasts over an hour every day I know Rehan wants me to do it I he's doing it again uh-huh he's good at it he's damn good at it he's yeah he's way too good at him at it I did not want to come in tonight but I did wow wow that's that's an incredible power to have uh it's it's like a superpower me or him both because on his side on his side he can get you do things which is a superpower in itself and then you you don't want to do anything but you still get the energy to do it that's a superpower whoa I never said that I don't want to do anything where did you get that one you you said you didn't want to come online tonight and still you had to come because of him right yeah I caught you is he still watching yeah he is okay yeah so um I think what what we can do is I totally appreciate the webinar that you're conducting for English language um additionally if you can spare some time um if you don't have time every day we can do alternate days but if you can fix a time and then do a show from how can I help you page just show up online and see what people have to ask what people where people need your support and um you can also prepare an introductory video if you want to or maybe in this video you can talk about the areas where you think you'll be able to help people let's get started you know I haven't thought about this one at all okay no problem um do you want to get together and just figure out how to collaborate it yeah yeah we can do that I'm willing to do it I didn't mean for it to seem that I'm not but I do look a mess and I'm not completely um dressed like I would like to be it's all right it's all right we can we can go with it later on so I will collaborate with you and we'll we can do um a call to go over things and then we do another video when do you want to do it I can do it tomorrow but it would have to be later in the afternoon okay that looks fine that that looks like something I can manage so send me a direct message and I'll send you my number and we can talk okay and Rayhan has it too so we could kind of combine each other yeah yeah all right that sounds great so I'll get back to you on that and hopefully people can benefit from the great Carla Richman I don't think Carla Richman is as great as you guys make me to be but that's okay see you you asked is Rayhan watching or not he has liked the videos and he has reacted with hearts I noticed yeah I saw that good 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 so I think we're good on that I'll just get back to you and Arshad A. Shah is asking you how are you Arshad I'm a little tired and my stomach's a little upset and it's not because I ate too much with Rayhan as Asif said however Arshad you have not been at my show at all since the first time when I was still doing be live what is going on this calls for a penalty yeah I mean he shouldn't be allowed to do anything until he's come back to my show see the thing is about that show to be honest with you and Rayhan please listen to what I'm saying um most of the people who say they can't speak English can't speak English and they refuse to do it because they think they're not good enough and it's getting ridiculous and I tried to do a do a show this afternoon with someone who had a lot to say and it turned out he wouldn't come on because he was afraid to speak English I didn't know until after I did it and here I was saying meet this person and the person never showed up oh my gosh we need to do something about these people it's a waste of energy for them to say I can't do it because they're scared they need to get their acts together comment very hard yeah I hope he comment soon but but on his behalf I think if if you get across such a person feel free to loop me in in a group conversation and just introduce me to that person I have been talking to a lot of people who had issues and coming live on videos and coming live on videos because they think it's going to look funny and there are some people you know who didn't want to talk about certain things so I I engaged in a conversation with them and they were able to do it later on so maybe I may be able to talk to them to encourage them to speak uh in English and maybe so he is saying um asif I had a in fact right hand was in the group I had a discussion with him and that's when I found out he was scared to speak English and I said well you know we need to do this interview because you won't get cause get to talk to Rayhan until it's done and you want to deal with Rayhan so come on get your act together I mean I said it a little nicer than I'm saying it now I can tell not much nicer but a little nicer and it turned out he said oh then I really can do this and I said yeah I can tell by your text messages and he said oh then I should try it and I said look start at the morning show that I do I don't know what time it is in your country but I know what time it is in my country and in Pakistan and then you'll be fine yeah so hopefully he'll show up tomorrow and I just need to tell my bouncer to let him in yeah I like the idea of bouncer there I have to do it there's some really weird people who come to my show I know I know and so Rayhan is saying that was the purpose I asked you to do your show and you're doing a great job a good job so yeah I've read that yeah people are you know coming up coming on board there will be you know a couple of instances where we have such scenarios and once again I'm saying if there is a person who is really reluctant to talk in English what I can do differently is that I can talk to them in their language to give them some assurance and then we mix and match and then we move them to speak completely in English so that might do the trick for me okay yeah it's awesome right correct okay help me there I have two co-hosts who are adults who just came in and said Carla we want to help you so you don't have to yell at people about following the rules which is really good because I hate doing that correct and they I tell them when they should speak in their language oh how they should speak in English so we do I have that built into the program okay that's good that's good have you been at the program recently? so not recently but I was in in one of your shows but apparently that day it was the show for kids oh the kids show is totally different from the adults yes so I just got off from that webinar because it was only for kids so after that I couldn't find the time to get back on but you have a kid he's two and a half years old he can't come and if he if he comes you know nobody else will be able to stay on the show he's all yeah we can't do that do you have a nephew or a niece? not here but in Pakistan yes many many why don't you get them to come on the show? I will I will talk to them that's that looks like a good idea and what you can do is you can come in with them they may be on different computers but let me know I'm gonna let them in and you can come too all right sounds like a plan because the point the point of the kids show although it hasn't worked yet is that I wanted to bring kids of different nationalities together because kids it's more important than the adults because the kids in my mind it's the kids who are the leaders of the world and the kids are the ones who are going to kind of say hey I want you to act like human beings and not idiots mm-hmm and they won't say it in those words but that's basically what I'm looking for mm-hmm and if we could get different cultures talking to each other I know I grew up like that mm-hmm I was very lucky I grew up I came from a Jewish home but I lived in a neighborhood that was very unjewish mm-hmm and then I went to a school that was very multicultural so from very early age I met people of all different backgrounds and you are getting very blurry so my thought is if we could teach kids that hey here's a black person and here's a pink and purple person and they speak different languages but they also belong together and I'm sorry I don't feel like going into the light now right we can actually you know create a world that'll be better in the future correct correct so in my mind I know Rayhan wants me to talk with the older people mm-hmm but we need some time with the kids I certainly understand that and that's that's in sync with one of the other conversation I was having with Rahmatullah Rahmat and he was saying that we need to focus on our children and that's that's perfectly resonating with that so and also teach the kids I mean yeah I used to teach school I don't want to talk about it it was a horrible last year I would never go into a classroom again but it's the kids that are going to do so much good for the world and I'm sick of people saying that the kids have nothing to offer mm-hmm I mean they have everything we just need to keep them in that innocent loving state mm-hmm oh Nabeel is saying it's a good idea Carla because having a native speaker on board will definitely give it a boost we need the kids send me kids on Sunday that's a good idea and I will definitely look and and see how many how many I can refer but I absolutely like the idea I agree with that we are pretty much on the same page here so Carla I will get back to you with our idea on moving forward on how can I help you page and right now whatever you're doing I also want you to know that I love that and I've seen a lot of people who have commented that they love all the great work that you're doing it is so much valuable for our country thank you so much well I don't want to just valuable for Pakistan I'm sorry I want it valuable for the world and to get to more people than just Pakistanis I want to get to the people in Israel and the people in Palestine and the people all over the world because if we stay just in Pakistan then we're missing what it's really about so I just wanted to clarify this is probably I didn't want to say that it's for Pakistan I wanted to tell you that people of my country appreciate your work so much I wanted to thank you on their behalf for all the great work that you're doing thank you I appreciate all right Carla nice talking wait a minute Asif uh-huh go ahead I want kids from Florida coming from now on and that's up for you to bring them because you're from Florida talk to your friends I'm sure you have friends that have kids that are older than two and a half mm-hmm mm-hmm so can you help me with that sure of course they don't need to be Pakistani they can be anything right they can even pink and purple if you want mm-hmm pink is my favorite color right right and that's that's something that I write on my wall as well so I'm perfectly on with you I will do my role yeah Nabeel one quick question are you from are you in this country or in Pakistan I think Nabeel is in Pakistan oh that's no good I mean I didn't mean how I get started sorry I didn't say that well this this show is going crazy so and it's it's night time here guys so just ignore a couple of things here and there my dog is not doing well right now I need to clean it up and I'm not in the mood I just want to go go to sleep but um seriously I do want to talk to you tomorrow sure oh he's fine now after he made a mess on the new rug uh what am I going to do we will we will move forward on that and we will corroborate to see what we can do um thank you so much Carla for joining in uh on this ad hoc request uh look forward to working with you thank you I think it'll be fun actually I'm looking forward to it I need to add some craziness in my life of course I started that when I met Rahan so why am I thinking there you go all right we'll talk to you soon take care and have a good night okay definitely call me tomorrow and we'll figure it out actually I should be free after four okay okay looks like you can work it out yeah just send me make a group I'm sure Rahan has already done that and I'm supposed to get a thousand of his friends and I'm only up to like 440 so okay you gotta get me going of course I started it only in July the middle of July so I guess I'm doing pretty well with it hmm I think so too yeah I think I started beginning or middle of July and July is a beautiful month hey that's my birthday month wow it started on my birthday mm-hmm I started all this craziness started on my birthday yeah okay anything else I can do for you because I tend to talk I I think that for today and I'm sorry I'm laughing he has already started making groups we will definitely come it's lovely talking to you and I hope to work with you soon all right thank you that'll be fun I really do look forward to it bye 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 if he didn't do a group I'll do a group for you he's going to do it don't worry I have so many groups with Ray and I don't even I can't even keep track of them anymore all right bye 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 all right so with this I'm winding up this video I will be in touch with you soon take care and don't forget to tell me how can I help you you I I I I I I I झाल झाल